मेरे परिवार जनों, मेवाड की राजस्तान की पहचान आतिथ्य सत्कार की है, लोग संगीत की है, लोग संस्कृती की है, शावरिय की है, यहां की एक-एक विरासत पर गर्व करने की है, लेकिन पांच साल में कॉंग्रेस की सरकार ने राजस्तान की साख को तबाह कर दिया है, तबाह कर दिया है, मैं इस मेवार की धर्थी को साख्षरा करके कहना चाहता हूँ, जब यहां से खबर आती है, बहुत दुखी मन हो जाता है, बहुत तकलीप सनुभव करता हूँ, और मैं बहुत दुखी मन से कह रहा हूँ, आज जब अपराद की बात आती है, तो कौन सा राज्य तोप पर आता है, कौन सा राज्य है, यह हमारा राजस्तान, आज जब अराजकता दंगे, पथर बाजी की बाते होती है, तो कौन सा राज्य का नाम बदनाम होता है, हमारा राजस्तान, आज महिलाओ, बलीतों, पिछड़ों पर अत्याचार की बात होती है, तो कौन सा राज्य आज सबसे ज़्यादा बदनाम हो रहा है, यह हमारा राजस्तान, क्या आपने, मैं राजस्तान की जन्ता को, बड़े दर्द के साथ, बड़े दुख के साथ, बड़ी तकलीब के साथ, मैं आप से पूछना चाहता हूँ, क्या आपने, पांच साल पहले, इसके लिए कॉंग्रेस को वोट दिया साथ, साथ क्यों, राजस्तान के लोगों को, ब्रह्मे डाल कर, कॉंग्रेस ने यहाँ, सरकार तो बना ली, लेकिन सरकार चला नहीं पाई, यहाँ गहलोजी, सोते, जागते, बैठते, उड़ते, मुख्यमंत्री की कूरसी बचाने में लगे थे, और आधी कॉंग्रेस, उनकी कूरसी गिराने में जुटी थी, जन्ता को अपने हाल पर छोड़ कर, यह लोग आपसी लड़ाई में ही व्यस्त रहे, हिसाब चुक्ता करने में लगे, अपने बेटों को सैट कैसे करना, इसलिए दुसरे के बेटों को कैसे उखाड देना, लेकिन इन सब के बाउजोद, एक विशे को लेकर कॉंग्रेस में हमें साम मिली भगत रही, हमें सा सहमत रही, कॉंग्रेस में राजस्तान को लूटने में कोई कमी नहीं छोड़ी, पांच साल राजस्तान में कॉंग्रेस ने यही किया है, हर प्रश्टाचारी, हर गुंडा, हर दंगाई, हर त्याचारी, कॉंग्रेस का हर नेता, खुद को राजस्तान की सरकार मान बेटा है, मेरे परिवार जनो, आप मुझे बताईए, राजस्तान में ऐसी सरकार को रहना चाहिए क्या, ऐसी सरकार को रहना चाहिए क्या, एक दिन भी रहना चाहिए क्या, राजस्तान को ऐसी सरकार चलेगी क्या, बेवार की आवाज, पूरे राजस्तान की आवाज है, राजस्तान कह रहा है, राजस्तान विश्वास से कह रहा है, राजस्तान बड़े भरोसे से कह रहा है, भाजपा आएगी, गुंडा गर्दी जाएगी, भाजपा आएगी, दंगे रुकवाएगी, भाजपा आएगी पत्थर बाजी रुकवाएगी भाजपा आएगी बेहिमानी रुकवाएगी भाजपा आएगी महिला सुरक्षा लाएगी भाजपा आएगी रोजगार लाएगी भाजपा आएगी समरुज्द राजस्थान बनाएगी